हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में देखिए मैं आपको एक ऐसी चीज बताने वाला हूँ जो शायद आपको नहीं पता होगा अभी तक और ना ही आपको यूट्यूब पे किसी ने बताया होगा, क्योंकि ये चीज मुझे भी नहीं पता थी। जब मुझे प्रॉब्लम आई तब मुझे इस चीज का पता चला और ये इतनी जेन्युइन प्रॉब्लम है कि इसके बारे में कोई बात नहीं करता है, लेकिन इससे इश्यूज बहुत ज्यादा हो सकते हैं अगर आप उसको टाइम पे आइडेंटिफाई ना करें। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सीएनजी गाड़ियों की। यहाँ पर मैं सिर्फ AMT Cars की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं सारे CNG Cars की बात कर रहा हूँ। आप सीएनजी फिट कराते हैं, देखिए जब आप पहली बार ये सब चीजें कराते हैं आपको कुछ आइडिया नहीं होता है, आप यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देखते हैं। मैंने भी वही किया था, यूट्यूब पे देख देख के आप चीज, आपको चीजों के बारे में पता चलता है, वैसे वैसे आप करते जाते हैं, प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, आप सोल्यूशन ढूंढते रहते हैं। अब एक इशू मेरे साथ ऐसा हुआ जो मतलब मुझे काफी शौक लगा, जिसके बारे में जब मुझे पता चला। और जो ये जो सीएनजी फिटमेंट सेंटर्स होते हैं, जो वो लोग आपको ये चीज बताते नहीं है। मेरे को ये चीज समझ नहीं आई कि वो लोग क्यों नहीं बताते हैं, जबकि अगर इसको स्टार्टिंग में ही बता दिया जाए फिट कराने से पहले ही, तो I think ज्यादा प्रॉब्लम बाद में नहीं होती है, आपको आप मेंटली प्रिपेयर रहते हैं उसके लिए। देखिए मैं बता रहा हूँ आपको कि जब मैंने सीएनजी फिट कराई, उसके करीब तीन चार महीने बाद, चार पाँच महीने बाद में ही मेरे को पीछे गाड़ी में से आवाज आनी शुरू हुई, किच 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 ऐसे एक आवाज आनी शुरू हुई जिससे काफी डिस्टर्बेंस होता था मुझे। गाड़ी में मुझे कोई आवाज पसंद नहीं है, तो मुझे लगा शायद हो सकता है कि जो टूल्स वगैरह रखे हैं या स्टेपनी जो टायर रखा है उसकी वजह से कोई आवाज आ रही है। तो मैंने सारी चीजें ट्राई करी, मैंने सारा सामान बाहर निकाला, उसके बाद गाड़ी को चलाया तो भी वो आवाज आ रही थी, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये आवाज आ कहाँ से रही है। तो फाइनली मैं पहुंचा जहां से मैंने सीएनजी फिट कराई थी, उस वेंडर के पास पहुंचा, उसको मैंने गाड़ी दिखाया कि ये आवाज़ आ रही है। उसने भी काफ़ी देर, उसको भी काफ़ी टाइम लगा, उसने गाड़ी को चलाया, उसको लगा पता नहीं ये शायद साइलेंसर की आवाज़ कहीं से आ रही है, उसने सब कुछ ट्राई किया। फाइनली जब उसने गाड़ी के नीचे लेट कर देखा तो पता चला कि जो गाड़ी की चद्दर है, जहां पर चद्दर बोलते हैं जो गाड़ी का फ्लोर होता है बेसिकली, जहां पर सीएनजी फिट करने के लिए स्टैंड लगाया जाता है डिक्की में, स्टैंड लगाने के लिए होल किए जाते हैं फ्लोर में, उसको चद्दर बोलते हैं फ्लोर को बेसिकली, ये लोग वेंडर लोग अपनी भाषा में। तो उसमें जो छेद किए गए थे, ड्रिल किया गया था, उस वो ड्रिल जो है क्रैक होकर के बढ़ गए थे, मतलब क्रैक बन गया था उनके बीच में, यानी कि चद्दर में क्रैक आ गया था, जिसकी वजह से वो आपस में जब टच कर रही थी इस तरीके से चद्दर, तो वो आवाज आ रही थी। वो चद्दर मैं मैंने जब देखा तो मैं काफी शौक हो गया। और जब उसने मुझे बोला, फिटमेंट सेंटर वाले ने मुझे बोला कि अब इसको पूरा खोलना पड़ेगा, इसके बाद इसके ऊपर एक प्लेट वेल्ड करनी पड़ेगी और जिसका भी आपको चार्ज देना पड़ेगा थाउजेंड रुपीज का। उन्होंने बोला चार्ज भी आप जो सीएनजी को ये सारी किट को खोलेंगे इसका कोई चार्ज नहीं होगा, लेकिन ये जो काम होगा वेल्ड कराया जाएगा, इसको गैस वेल्डिंग किया जाएगा, इसका आपको चार्ज देना पड़ेगा। तो ये काफी शॉकिंग था कि यार आप लोग, ये काफी शॉपिंग शॉकिंग था क्योंकि because ये ये उनका काम है, अगर क्योंकि ड्रिल किया गया है उसमें अगर कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आई थिंक इसका सोल्यूशन उनको खुद करना चाहिए। और ये वो कह रहे, उन्होंने मुझे बोला कि ये प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो यार अगर ऐसा प्रॉब्लम आती है तो आपको शुरू में बताना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में जब हम फिट करा रहे हैं, उसी टाइम अगर हम कोई चद्दर वहाँ पर छेद करते हैं, वहाँ पर कुछ ड्रिल अपना वेल्ड करके ऐसा कुछ हम कर दें तो बाद में ऐसी प्रॉब्लम ना आए, वो क्रैक ज़्यादा ना बढ़े you know गाड़ी की चद्दर जो डिग्गी है वो ख़राब ना हो। तो ये स्टार्टिंग में ये चीज़ कोई नहीं बताता है, लेकिन बाद में बड़ा प्रॉब्लम होता है। उसके बाद मेरे को काफ़ी टाइम लगा, उन्होंने उसको पूरा ओपन किया, खोला पास सारी सीएनजी किट को। उसके बाद में मैंने गैस वेल्डिंग कराई दूसरे से गैस वेल्डिंग कराया, फिर उसके बाद उसको दोबारा से फिट कराया, तब जा करके वो आवाज़ बंद हुई। मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि किस तरीके से उसको वेल्ड कराया गया है। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको अभी ये दिखा देता हूँ। ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि हो सकता है आपको भी ये कराना पड़े और आप इसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहिए। देखिए आप, ये जो आप ये वेल्डिंग वाला जो ये ये शीट थी, मेटल की शीट जो कि इसके ऊपर वेल्ड की गई है, बिकॉज़ नीचे से चद्दर पूरा क्रैक हो गया था। अब इसको पूरा अंदर तक है, अंदर तक अभी आई थिंक आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा। ये काफ़ी बड़ी प्लेट है जो दोनों होल को कवर कर रही है, स्टैंड में जो दो होल होते हैं उनको कवर कर रही है। दूसरी तरफ कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसी तरफ में प्रॉब्लम हुई थी तो यहाँ पर एक ये वेल्ड की गई है।
तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से ये एक प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों अगर आपकी गाड़ी में भी इस तरीके की कोई प्रॉब्लम हो रही है, ऐसा कोई नॉइज आ रहा है, तो प्लीज उसको इग्नोर मत करिए, उसको चेक करिए, पहले अपने एंड पे अच्छे से चेक करिए। अगर आपको कुछ दिखाई देता है तो जाइए जिससे आपने फिट कराया है उससे उसको ठीक कराइए उस, लेकिन कोई भी नॉइज इग्नोर मत करिए, बाद में कुछ बड़ा प्रॉब्लम भी उससे हो सकता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.